कि योगेश्ट टेकल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूजफुल वीडियो देखने के लिए आपका फिर से बहुत बहुत सुवागर दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे मैं आज आपको इस वीडियो के माइदम से इसके एक विशेश परामेटर की सेटिंग करना बताऊंगा आप जैसा डिस्प्ली पर देख रहे हैं आपको 33 दिगरी सेंटेगरेट लिखा हुआ नजर आ रहा होगा अगर इसका तापमान जैसे अभी बढ़ेगा तो 33.1 या 33.2 ऐसा नहीं होगा जैसे ही इसका तापमान बढ़ेगा या घटेगा तो सीधा 33 या फिर 34 और अगर नीचे आएगा तो 33 या फिर 32 ऐसे आएगा लेकिन अगर आपको इसमें कुछ ऐस्विधा होती है तो आप इसके रेजलिसेशन को चेंज कर सकते हैं एक सेटिंग में जाकर वो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा तो फिर जब आप उस सेटिंग को चेंज कर देंगे तो आपका जो तापमान है डिस्प्ले पर वो ऐसे नज़र आएगा 33.1, 33.2, 33.3 यानि कि इस माइक्रो प्रेसेसर में ये दोनों सेटिंग है आपकी सिविधा के इंसार आप इसे चेंज कर सकते हैं तो दोस्तों चली चलते हैं इसके लिए आपको एक विशेश परिमेंटर पर जाने पड़ेगा वो मैं आपको बिताता हूं सबसे पहले आपक अपर की तरफ से पीटू के बाद पीतरी पीफ है एस लस पीफोर पीफाइब पीसिक्स ओटी एवन और सी एन CY E2 E3 E4 E5 E6 P7 P8 P9 L1 L2 L3 L4 L5 L6 L7 DO0 DO1 DO2 DO3 CF0 CF1 CF2 CF3 CF4 DDF ND ND DD AD RS दोस्तों यह सभी इसके पैरामिटर थे जिनके सभी कारे अलगे हैं मैं आपको आगे सिलसलेवार इनके सभी कारेों के बारें बताऊंगा लेकिन आज जो हमारा में फोकस है वो है हमारे इस विशेश पैरामिटर पर RS पर RS पर आप जाकर सेट के बेटन को दबाईए आपको डिस्प्ले पर एक लिखावन जरा रहा है अगर आपको इसका रेजिशन चेंज करना है यहनि कि अगर आप आपके इस से माइक्रोप्रस इसके डिस्प्ले पर तापन 1.1 1.2 ऐसा तरह जाते हैं तो आप को इस सेटिंग चेंज करनी होगी आप जैसे ही ऊपर वाले बिटन से नीचे वाले बिटन से इसको करेंगे तो देखिए आपको 0.1 लिखा वान जला रहा है आप इसको सेट कर देंगे और तो यह आपका प्रोडम सेट हो गया लेकिन अब हमें इस फंक्शन से बाहर निकलना उसके लिए हमें इपी पर जाना पड़ेगा अब यह आप देख सकते हैं 32.5 अभी जब हमने पहले देखा तो 32 था सिरफ उसके आगे कोई भी वर्ड नहीं था तो अब हम इस दिस्विले पर 32.5, 32.6 इस तरह से तापमान को देख सकते हैं यह है जो स्विधाय कंपने ने दी हुए ताकि हमें अपनी स्विधा के उनसार हम इसे चेंज कर सकें दोस्तों वीडियो को लाइक और शेव अचे कीजिएगा चलो को स्क्राइब करना मत भूलेगा मैं आपको आगे भी ऐसे ही घ्यान वड़ेग वीडियो आपके लिए आता रहा हूँगा धन्यवाद दोस्तों